देखिए मेरी बात सुनिए, हम लोग यहाँ यहाँ आईएएस या आईपीएस की तैयारी नहीं कर रहे हैं, यहाँ हम्म
उनका पूरा नाम। हम्म। तो वैसे भी हम जब क्लास स्टार्ट करते हैं तो जय हिंद बोल के आते हैं, पूरा बोल के चले जाते हैं। आप बोलिए कैसा लगेगा कि हम रुक के बोले कि मेरा नाम खान सर, हम तो नीचे लिख ही देते हैं खान सर।
हम्म
आप बताइए मोदी जी का नाम मोदी है, उनका तो पूरा नाम नरेंद्र दामोदर दास मोदी है।
हम्म
अगर आप पूछिएगा आपका नाम मोदी है तो वो क्या कहेंगे, मोदी तो मेरा टाइटल है, नीरव मोदी भी होता है, ललित मोदी भी।
हम्म। लेकिन खान सर, खान सर आपका जो सारा विवाद है सोशल मीडिया पर आप देख रहे हैं, चूंकि आप खुद बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं और इसीलिए हमने नौ बजे आपको बुलाया, चूंकि ये राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद के जरिए हम राष्ट्रहित के मुद्दों को उठाते हैं।
जी
मेरा मकसद यही है आपसे जानने का कि आपका पूरा नाम क्या है, चूंकि ये जो विवाद चल रहा है इस विवाद को आप ही खत्म कर सकते हैं।
जी हम्म। हम हम तो कह सकते हैं ना कि एक एक वीडियो में ना जैसे क्या होता है कि जब लड़के पढ़ने आते हैं, जब उनका बैच खत्म होता है ना, तो वो सोचते हैं कि सर से मिल के जाएं, एक यादगार लेके जाएं, तो वो पूछते हैं सर आपका नाम क्या है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक्चुअली हुआ क्या कि हम शुरू से ही नाम नहीं बताए, तो एक ऑकवर्ड सा फील होता है। जैसे आप
कोई बात नहीं, आज बता दीजिए, राष्ट्रवाद के जरिए पूरे देश को बता दीजिए।
दे, सर हम आपको बता रहे हैं ना, हम खुद बता देते हैं। हमने खुद सोचा था अपने आप में कि मेरे जिस दिन दस मिलियन हो जाएंगे हम बता देंगे। हर इंसान की अपनी कुछ ख्वाहिश होती है, लेकिन उससे पहले कोई तांडव कर देगा तो कोई हलक में मुंह डाल के नहीं ना निकलवाएगा।
<laughs>
और जिनको लगता है कि मेरा नाम खान सर ना होकर,
तो खान साहब, खान साहब तो मैं ये समझूं, मैं ये समझूं कि ये पॉपुलर होने का एक तरीका भी है कि टेन मिलियंस हो जाएंगे तो खान साहब इस रहस्य से पर्दा उठा देंगे कि साहब मेरा नाम अमित सिंह है या फैसल खान है या क्या है।
देखिए सर, सर आपका, आपने, आप, आ, आप मुसलमान हैं या फिर आपका नाम जो है आप प्रूफ करेंगे तो एक इंसान होना चाहिए जो ऑथराइज हो इसके लिए।
हाँ।
हम आपसे कहेंगे कि एक काम कीजिए, आप अपने जमीन का कागज दिखाइए, तो आप हमें नहीं ना दिखा देंगे।
हाँ। हाँ। हम्म
इसके आधार पर हम ये कहेंगे कि ये मकान आपका नहीं है, ये गलत बात है।
हम्म हम्म
रही बात कि ए, ए, मेरा नाम अमित सिंह है, तो जिनको लगता है कि मेरा नाम अमित सिंह, आप, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जाइए या उस ऑथराइज पर्सन के पास जाइए, हम वहां दिखा देंगे।
हम्म हम्म हम्म
आपके चैनल पे हम बता रहे हैं कि चार जून को मेरा अमेरिका में, यूएस में भारतीय लोगों के लिए एक लेक्चर होने वाला है, जहां हम बताएंगे कि भारतीय लोग जो अमेरिका में बसे हैं वो किस तरह से इस देश के काम आ सकते हैं।
हम्म
तो वहां से उन लोगों ने कहा कि सर यूएस एम्बेसी आपका ओरिजिनल नाम मांग रहे हैं, हमने उन्हें अपना original Aadhaar card PAN card दे दिया।
हम्म
एक ऑथराइज पर्सन है ना यूएस एम्बेसी।
हम्म हम्म हम्म
अब आप पता चलता है कि सड़क छाप कोई हमको रोक के पूछे, ए सुनो अपना नाम बताओ, क्या हम नाम बताते चलेंगे?
हम्म
अब यही काम बच गया है। एक बराबरी भी तो होना चाहिए ना
अच्छा। अच्छा खान सर, आपका पूरा नाम क्या है? पूरा नाम क्या है ये तो बता सकते हैं आप हमारे दर्शकों को?
सर। हमारा खान टाइटल है, जब इतना कोई मतलब वो टॉर्चर कर देगा, अभी हम बताएंगे तो आपको लगता है, पता है कि हम आपको एक बात बताते हैं, एक मानसिकता होती है।
देखिए, हाँ जी,
जैसे इजराइल जब फिलिस्तीन पर हमला कर रहा था, ये सारा विवाद नहीं नहीं, हम आपको यही बात बता रहे हैं, हम हम यही, हम आपकी नाम की ही बात को बता रहे हैं।
नहीं उस पर भी हम बात करेंगे खान साहब, उस पर भी हम बातचीत करेंगे, चूंकि कम से कम मुझे यह पता चल जाए। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट सर, जैसे मेरा नाम सरफराज है सरफराज सैफी है, मुझे दुनिया जानती है कि मेरा नाम सरफराज सैफी है, मैं एक राष्ट्रवाद शो करता हूं, जी हिंदुस्तान का एंकर हूं।
हम्म हाँ हाँ। जी। हम्म।
इसी तरीके से इसी तरीके से मैं यू कंफ्यूजन बना हुआ है कि आप अमित सिंह हैं या फैसल खान हैं या कोई भी हैं, आपका पूरा नाम क्या है?
मेरा मेरा लिए भी वही
मैं सिर्फ आपका नाम जानना चाहता हूं, फिर मैं बातचीत शुरू करूंगा आपसे। मुझे ये नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं।
सर, हम हम जानबूझ के ये खत्म नहीं करना चाहते हैं ताकि इन लोगों के ऊपर से पूरा पर्दा हट जाए। जो धर्म का चोला ओढ़े हैं उनके ऊपर जब ये लोग पूरी तरह से पूरी दुनिया में फैला देंगे कि ये अमित सिंह है, अमित सिंह है, तब ना हम बताएंगे कि भैया हम ये नहीं है।
हाँ,
अभी बता देंगे तो विवाद खत्म ही नहीं होगा। पतंग को काटने में मजा तब है।
अच्छा, इसके पीछे राज क्या है? आपने बताया कि आपके 10 मिलियन फॉलोअर्स हो जाएंगे, मैं बता दूंगा कि साहब मेरा नाम ये है, ये आपका टारगेट है।
ये टारगेट नहीं, हम बच्चों से जो कहें आप बताते हैं, हम आपको एक इंसान को आप जबरदस्ती कर, हम आपसे कहेंगे कि आप जमीन का कागज दिखाइए, नहीं दिखाएंगे ना, जबरदस्ती क्यों पूछेंगे आप?
नहीं, मैंने मैं तो आपसे मांग नहीं रहा हूं, चूंकि हम लोग बातचीत करनी है। जैसा मैंने कहा कि मेरा नाम सरफराज है, आप बोलिए सरफराज सैफी आप मेरा नाम है, तो ऐसे ही आपका नाम भी होगा।
हाँ हाँ। हम्म। आप पीटी उषा का पूरा नाम बताइए तो।
क्या चीज?
पीटी उषा बहुत अच्छी धावक थी, रेसर, उन पूरा नाम।
देखिए मेरी बात सुनिए, हम लोग यहां यहां आईएएस या आईपीएस की तैयारी नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
यहां आप मेरे मेहमान हैं और मैं आपसे सिर्फ इसलिए सवाल कर रहा हूं चूंकि मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं।
हमारा जिस दिन हम हम आपने बताया मेरा नाम अमित सिंह नहीं है, हमने ये बता दिया।
अच्छा ठीक, मुझे देखिए, मुझे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। मेरा सवाल सवाल कि आप माताजी घर में होंगी, आपके पिताजी में होंगे, बहन भाई घर होंगे, वो आपको खान सर या कुछ है आपका?
हाँ हाँ। जी भैया।
अच्छा, भैया के नाम से पुकार।
सर हम आपको बताते हैं, हम इस चीज को खुद चाहते हैं कि बता देना, और हम बता देंगे, बहुत जल्दी बता देंगे।
अच्छा अच्छा ठीक है, इतना कंफ्यूजन क्यों, इतना कंफ्यूजन क्यों?
लेकिन खराब लगता है ना कि किसी
चलिए घर वाले नहीं बता रहे, जो आपके दोस्त होंगे वो तो कुछ बोलते होंगे आपको।
हम हम्म मेरा नाम सबको पता चला है, जो बात है बस हमको उसको बस एक्सेप्ट कर लेना है।
अरे भाई आप खान साहब, आप नेशनल टेलीविजन पर हैं, इतने बड़े शो में आपको मौका दिया जा रहा है, क्योंकि इतना सोशल मीडिया पर इतना सीन क्रिएट हो रहा है, मैं तो आपको मौका दे रहा हूं कि आप पूरी दुनिया को बताइए, पूरी दुनिया इस वक्त आपको देख रही है, पूरा देश आपको देख रहा है।
आप नहीं समझ रहे हैं। हाँ जी, हम यही कह रहे हैं ना, पूरे देश को हम यही कहना चाहते हैं, जो लोग खान सर के नाम पे कल फक्र कर रहे थे, जब उन्हें अचानक पता चला कि हमने मजाक में बोला, बच्चों को हंसी मजाक में, यार छोड़ना तुम, हमको तो लोग अमित सिंह भी बुलाते हैं, तो उन लोग को हम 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 उनके लिए कलंक हो गए।
हम्म हम्म
सेकुलरिज्म का पूरा मतलब बेहतरीन एग्जाम्पल दे दिया इन लोगों ने। कल तक जो हम इनके लिए मिसाल बनते थे, आज इनके लिए कलंक बन गए। आखिर ऐसा क्यों?
हम्म
तो हम इनकी सफाई देंगे, आप बताइए, हम इनको सफाई दें?
हम्म हम्म
मतलब हमको आप मतलब इस तरह से तो पता चला।
अच्छा, मुझे खान सर, मुझे एक चीज बताइए, आपको नाम बताने में तकलीफ क्या है? आपको तो अपना नाम है जो आपके माता पिता ने रखा है, आपके नाम स्कूल में भी है, आपने ग्रेजुएशन भी किया है, आपने मास्टर भी किया है।
हाँ, हमें कोई तकलीफ नहीं है, सारे लोग जानते हैं, जो प्रोफेशनली जानते हैं वो हमारे नाम को जानते हैं। लेकिन बात यहाँ ये हो गई ना कि आप किसी को मतलब बदनाम कर दीजिएगा, कहिएगा तुम कैसे नहीं बताता है, देखते हैं कैसे नहीं बताएगा, तो ये गलत बात है।
ठीक है, ठीक है खान साहब, खान सर आप मत बताइए, मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, आप वीडियो देखिए जरा कि आप एक वीडियो है, उस वीडियो में आपने तिलक लगाया हुआ है, कपड़े पहने हुए हैं, जरा भगवा कपड़े पहनने के पहले उस वीडियो को देखिए, फिर उसके बाद मैं आपसे बातचीत करता हूं।
हाँ हाँ हम्म हाँ वो हमारा ही, हमने उसको देखा है।
हाँ, तो उसका क्या ताल्लुक है?
जी सर, ये कपड़े पहनने से क्या हो सकते हैं, हम आपको बताते हैं सर।
चलिए पहले वीडियो दिखा देता हूं, मैं पहले वीडियो दिखा देता हूं, आप देखिए जरा वीडियो, आप भी देखिए और उसके बाद हम बातचीत करेंगे।
ठीक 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 सर जी
वीडियो दिखाइए प्लीज फुल स्क्रीन पर। देखिए आपको वीडियो दिख रहा है, आप शायद वीडियो देख रहे होंगे, ये वीडियो आप देखिए, ये आप ही का वीडियो है। ये दरअसल ये कंफ्यूज करता है और ये बात बार बार हो रही है कि फैसल खान का वीडियो है या अमित सिंह का वीडियो है।
जी हम आपको दिखा दें एक चीज, सुनिए, ये मेरे पीछे देखिए आप, हम आपको दिखा, ये यहाँ देखिए, ये आप कैमरामैन से बोलिए जरा फुल स्क्रीन करें, यहाँ दिख रहा है ये फैसल का,
दिखाइए दिखाइए दिखाइए। हाँ बोला फुल स्क्रीन पर ही है आप, आप फुल स्क्रीन पर ही हैं।
हाँ ये देखिए, ये फैसल, ये यहाँ दिख रहा है, ये इसको, इसको लोग जो भी बोलिए, आप इनको फैजल खान कहिए, अमित सिंह कहिए, आप इन्हें खान सर कहिए, दिख रहा है ये क्या पहने हम का, और यहाँ देखिए ये क्या है, क्योंकि ये हमारे हिंदुस्तान की संस्कृति है।
मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है। तो ये दो कंफ्यूजन क्यों? नहीं, वो तो अच्छी बात है भाई, हिंदुस्तान की संस्कृति है, तभी मैं सरफराज सैफी राष्ट्रवाद कर रहा हूं।
आप हमसे सुनिए, आप हमसे कुरान की शुरुआत पूछ लीजिए। देखिए आप हमसे, आप फराज सैफी जी, आप हमसे कुरान पूछिए, कुरान कहां से शुरुआत होता है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आप वहां से पूछिए, हमसे पूछिए, लेकिन आप साथ साथ हमसे ये भी पूछ सकते हैं कि मृत्युंजय जी आप बता दीजिए, हम दोनों बता देंगे।
हम्म नहीं नहीं, देखिए देखिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, ये हिंदुस्तान है, ये हिंदुस्तान की संस्कृति है कि हमारा या आपका या जिसका मजहब हो वो हर मजहब की इज्जत करने की इजाजत देता है।
हम्म हम्म
जब हमारे ऑफिस में पूजा पाठ होती है मैं भी बैठता हूं, उसमें कोई मुसलमान, उसमें कोई ऐतराज नहीं है।
हाँ।
ये सब हमारे देश की परंपरा है, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सब मिलजुल कर रहते हैं।
हम्म
ये भारत की संस्कृति है।
हम्म
सबसे बड़ी बात यह कि कंफ्यूजन जो हो रहा है वो कंफ्यूजन क्यों है?
हम्म हमने,
अच्छा एक चीज मुझे, एक हाँ
हमारे दस मिलियन होंगे, हम बता देंगे।
<laughs> ये तो फिर आप देश की जनता को बेवकूफ बना रहे हैं, इसका मतलब ये कहें हम,
नहीं सर, हम हम बेवकूफ नहीं, हमारा भी कुछ टारगेट है ना।
मतलब आपको आपको सिर्फ मतलब सिर्फ यह है कि आपको फॉलोअर्स बन जाएं, आपको सिर्फ फॉलोअर्स मिल जाएं, 130 करोड़ देश की जनता से कोई मतलब नहीं है आपको।
हमने कब कहा कि हम नहीं बताएंगे सर? आप आप देखिए सर, आप भी, हम आपको हम बता रहे हैं कि हर इंसान को इस दुनिया में अभिव्यक्ति की आजादी है, तो उसी आजादी, हम भी उसी संविधान को मानने वाले, हमारे में भी है।
हम्म
आप बात नहीं समझ रहे हैं, अगर हम यहाँ बता देते हैं तो हम उनके आगे एक तरह का ये होगा कि झुक गए।
हम्म हाँ अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है।
आप बात समझिए, हम आप ही के चैनल पे आके बता देंगे।
देखिए ये जो तस्वीरें मुझे बहुत कंफ्यूज कर रही हैं, क्योंकि मैं जो तस्वीरें हैं, चूंकि आप इधर फैसल खान भी मुझे दिख रहे हैं, इधर अमित सिंह भी दिख रहे हैं, और भारत संस्कृति है।
हाँ
मुझे एक बात बताइए कि अगर मैं आपसे कहूं कि हनुमान चालीसा मुझे पढ़कर सुनाइए, क्या सुना सकते हैं आप मुझे?
देखिए, जब हमको कोई ऐतराज नहीं।
नहीं नहीं, जबरदस्ती नहीं, मैं तो आपसे बातचीत कर रहा हूं।
हाँ देखिए, जैसे हम लोग सुनिए बताते हैं, हमारे कुछ दोस्त हैं वो कहते हैं कि तुम जाना तो मृत्युंजय यज्ञ करके बताना।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं।
आप हमसे मृत्युंजय भी पूछ लीजिए तो हमसे अलहम भी पूछ लीजिए, कुल अल्लाह भी पूछ लीजिए।
अभी आप मुझसे थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि आप मुझसे थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आप पढ़ के सुनाने वाले थे, सुनाइए जरा पढ़ के आप मुझे।
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन आमीन। अब आप कहिएगा कि अलिफ लाम मीम सुनाओ, तीसों पारा सुनाओ, सूरह सुनाओ।
ठीक है, अब मुझे नहीं नहीं नहीं, नहीं अब मैं अलिफ लाम नहीं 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 अब मुझे अब, अब मुझे अमित जी, अमित भाई, अमित भाई, फैसल भाई, हाँ
अब हम आपको यज्ञ सुने, हिंदू धर्म का भी सुनना चाहते हैं, सुन लीजिए। ओम त्र्यंबकम यजामही सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव ओम त्र्यंबकम यजामही सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनाम मृत्योर्मोक्ष मातृताम। तो क्या हम हम देश से निकाल दें?
नहीं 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 नहीं, बहुत अच्छी बात है। देखिए ये हमारे भारत की संस्कृति है और ये आप जिस भी धर्म से ताल्लुक रखते हैं वो हर धर्म एक दूसरे की इज्जत की बात करता है, इसमें अच्छी बात नहीं है।
हम इस्लाम धर्म से ताल्लुक रखते हैं, हमको सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं, मुझे देखिए खान साहब, खान साहब मुझे देखिए सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ राष्ट्रवाद के जरिए राष्ट्रहित में आपसे पूछ रहा हूं, क्योंकि लोग ये जानना चाहते हैं कि आप फैसल खान हैं या अमित सिंह हैं।
जो लोग हमसे सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, कुछ दिन पहले यही बोलते थे कि हम कागज नहीं दिखाएंगे। सर तो आप आगे तो बढ़िए, आप आगे भी सवाल है, शायद आपके आगे बढ़ने से सवाल, जी आप सवाल में आगे तो बढ़िए, आप सब चीज मिल जाएगा
मैं तभी तो बढ़ूंगा। अरे दोस्त, जब आप मुझे जवाब देंगे मैं तभी आगे बढ़ूंगा,
जी। और आप आप आगे बढ़ते जाइए, हम देते जाएंगे। और भी आपका सवाल है तो इसको छोड़िए, इसको आपको इसको इसको लास्ट के लिए तो रहने दीजिए ना, आप एकदम हिट पे बैठे हुए हैं
पहले इसका तो जवाब दे दीजिए तभी तो आप आगे बढ़ेंगे। क्योंकि नहीं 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 नहीं, देखिए देखिए आप आप ये चीज समझिए कि आप देश के एक बहुत बड़े शो के साथ रात नौ बजे में जुड़े हुए हैं और हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि जो आपके फॉलोअर्स हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के जरिए हो या दूसरे तरीके के जरिए हो, क्योंकि देश और दुनिया इस वक्त आपको देख रही है, आप जी हिंदुस्तान पर हैं, आप नेशनल टेलीविजन पर हैं, प्राइम टाइम शो में हैं।
जी।
मैं सिर्फ आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आपको टाइम दिया है, वरना हम्म
है खान मेरा नाम नहीं है, हमने यही बोला था।
आपका पूरा नाम क्या है?
खान सर देखिए, हम आपको बताते हैं, अगर आप किसी से उंगली करके उसको जबरदस्ती करके कहिएगा तुम नाम बताओ, तो उसको कहीं ना कहीं ये लगेगा कि आप उसको डरा रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
हमने खुद बोला था आज से एक साल पहले कि कुछ लोगों ने कहा था आप नाम बता दो, तो उस समय लॉकडाउन चल रहा था, तो कुछ दोस्तों ने कहा कि तुम आराम से रहो ना, नाम से क्या मतलब है।
हम्म हम्म हम्म
तो वैसे भी हम जब क्लास स्टार्ट करते हैं तो जय हिंद बोल के आते हैं, पूरा बोल के चले जाते हैं। आप बोलिए कैसा लगेगा कि हम रुक के बोले कि मेरा नाम खान सर, हम तो नीचे लिख ही देते हैं खान सर।
हम्म
आप बताइए, मोदी जी का नाम मोदी है, उनका तो पूरा नाम नरेंद्र दामोदर दास मोदी है।
हम्म
अगर आप पूछिएगा आपका नाम मोदी है तो वो क्या कहेंगे? मोदी तो मेरा टाइटल है, नीरव मोदी भी होता है, ललित मोदी भी।
हम्म लेकिन खान सर, खान सर आपका जो सारा विवाद है सोशल मीडिया पर आप देख रहे हैं, चूंकि आप खुद बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं और इसीलिए हमने नौ बजे आपको बुलाया, चूंकि ये राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद के जरिए हम राष्ट्रहित के मुद्दों को उठाते हैं।
जी।
मेरा मकसद यही है आपसे जानने का कि आपका पूरा नाम क्या है, चूंकि ये जो विवाद चल रहा है इस विवाद को आप ही खत्म कर सकते हैं।
जी हम्म हम हम तो कह सकते हैं ना कि एक एक वीडियो में ना जैसे क्या होता है कि जब लड़के पढ़ने आते हैं, जब उनका बैच खत्म होता है ना, तो वो सोचते हैं कि सर से मिल के जाएं, एक यादगार लेके जाएं, तो वो पूछते हैं सर आपका नाम क्या है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक्चुअली हुआ क्या कि हम शुरू से ही नाम नहीं बताएं, तो एक ऑकवर्ड सा फील होता है। जैसे आप
कोई बात नहीं, आज बता दीजिए, राष्ट्रवाद के जरिए पूरे देश को बता दीजिए।
दे, सर हम आपको बता रहे हैं ना, हम खुद बता देते हैं। हमने खुद सोचा था अपने आप में कि मेरे जिस दिन 10 मिलियन हो जाएंगे हम बता देंगे। हर इंसान की अपनी कुछ ख्वाहिश होती है, लेकिन उससे पहले कोई तांडव कर देगा तो कोई हलक में मुंह डाल के नहीं ना निकलवाएगा। और जिनको लगता है कि मेरा नाम खान सर ना होकर,
तो खान साहब, खान साहब तो मैं ये समझूं, मैं ये समझूं कि ये पॉपुलर होने का एक तरीका भी है कि टेन मिलियंस हो जाएंगे तो खान साहब इस रहस्य से पर्दा उठा देंगे कि साहब मेरा नाम अमित सिंह है या फैसल खान है या क्या है।
देखिए सर, सर आपका, आपने, आप, आ, आप मुसलमान हैं या फिर आपका नाम जो है आप प्रूफ करेंगे तो एक इंसान होना चाहिए जो ऑथराइज हो इसके लिए।
हाँ।
हम आपसे कहेंगे कि एक काम कीजिए, आप अपने जमीन का कागज दिखाइए, तो आप हमें नहीं ना दिखा देंगे।
हाँ। हाँ। हम्म
इसके आधार पर हम ये कहेंगे कि ये मकान आपका नहीं है, ये गलत बात है।
हम्म
रही बात कि ए, ए, मेरा नाम अमित सिंह है, तो जिनको लगता है कि मेरा नाम अमित सिंह, आप, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जाइए या उस ऑथराइज पर्सन के पास जाइए, हम वहां दिखा देंगे।
हम्म हम्म हम्म
आपके चैनल पे हम बता रहे हैं कि 4 जून को मेरा अमेरिका में, यूएस में भारतीय लोगों के लिए एक लेक्चर होने वाला है, जहां हम बताएंगे कि भारतीय लोग जो अमेरिका में बसे हैं वो किस तरह से इस देश के काम आ सकते हैं।
हम्म
तो वहां से उन लोगों ने कहा कि सर यूएस एम्बेसी आपका ओरिजिनल नाम मांग रहे हैं, हमने उन्हें अपना original Aadhaar card PAN card दे दिया।
हम्म
एक ऑथराइज पर्सन है ना यूएस एम्बेसी।
हम्म हम्म हम्म
अब आप पता चलता है कि सड़क छाप कोई हमको रोक के पूछे, ए सुनो अपना नाम बताओ, क्या हम नाम बताते चलेंगे?
हम्म
अब यही काम बच गया है। एक बराबरी भी तो होना चाहिए ना
अच्छा। अच्छा खान सर, आपका पूरा नाम क्या है? पूरा नाम क्या है ये तो बता सकते हैं आप हमारे दर्शकों को?
सर। हमारा खान टाइटल है, जब इतना कोई मतलब वो टॉर्चर कर देगा, अभी हम बताएंगे तो आपको लगता है, पता है कि हम आपको एक बात बताते हैं, एक मानसिकता होती है।
देखिए, हाँ जी,
जैसे इजराइल जब फिलिस्तीन पर हमला कर रहा था, ये सारा विवाद नहीं नहीं, हम आपको यही बात बता रहे हैं, हम हम यही, हम आपकी नाम की ही बात को बता रहे हैं।
नहीं उस पर भी हम बात करेंगे खान साहब, उस पर भी हम बातचीत करेंगे, चूंकि कम से कम मुझे यह पता चल जाए। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट सर, जैसे मेरा नाम सरफराज है, सरफराज सैफी है, मुझे दुनिया जानती है कि मेरा नाम सरफराज सैफी है, मैं एक राष्ट्रवाद शो करता हूं, जी हिंदुस्तान का एंकर हूं।
हम्म हाँ हाँ जी हम्म
इसी तरीके से, इसी तरीके से मैं you confusion बना हुआ है कि आप अमित सिंह हैं या फैसल खान हैं या कोई भी हैं, आपका पूरा नाम क्या है?
मेरा मेरा लिए भी वही
मैं सिर्फ आपका नाम जानना चाहता हूं, फिर मैं बातचीत शुरू करूंगा आपसे। मुझे ये नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं।
सर, हम हम जानबूझ के ये खत्म नहीं करना चाहते हैं ताकि इन लोगों के ऊपर से पूरा पर्दा हट जाए। जो धर्म का चोला ओढ़े हैं उनके ऊपर जब ये लोग पूरी तरह से पूरी दुनिया में फैला देंगे कि ये अमित सिंह है, अमित सिंह है, तब ना हम बताएंगे कि भैया हम ये नहीं है।
हाँ।
अभी बता देंगे तो विवाद खत्म ही नहीं होगा। पतंग को काटने में मजा तब है,
अच्छा, इसके पीछे राज क्या है? आपने बताया कि आपके टेन मिलियन फॉलोअर्स हो जाएंगे, मैं बता दूंगा कि साहब मेरा नाम यह है, यह आपका टारगेट है।
हम बता देंगे। ये टारगेट नहीं, हम बच्चों से जो कहें आप बताते हैं, हम आपको एक इंसान को आप जबरदस्ती कर, हम आपसे कहेंगे कि आप जमीन का कागज दिखाइए, नहीं दिखाएंगे ना, जबरदस्ती क्यों पूछेंगे आप?
नहीं नहीं, मैंने, मैं तो आपसे मांग नहीं रहा हूं, चूंकि हम लोगों को बातचीत करनी है। जैसा मैंने कहा कि मेरा नाम सरफराज है, आप बोलिए सरफराज सैफी आप मेरा नाम है, तो ऐसे ही आपका नाम भी होगा।
हाँ हाँ हम्म आप पीटी उषा का पूरा नाम बताइए तो।
क्या चीज?
पीटी उषा बहुत अच्छी धावक थी, रेसर, उनका पूरा नाम।
देखिए मेरी बात सुनिए, हम लोग यहां यहां आईएएस या आईपीएस की तैयारी नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
यहां आप मेरे मेहमान हैं और मैं आपसे सिर्फ इसलिए सवाल कर रहा हूं चूंकि मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं।
हमारा जिस दिन हम हम आपने बताया मेरा नाम अमित सिंह नहीं है, हमने ये बता दिया।
अच्छा ठीक, मुझे देखिए, मुझे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। मेरा सवाल सवाल यह है कि आपकी माताजी घर में होंगी, आपके पिताजी घर में होंगे, आपके बहन भाई घर में होंगे, वो आपको खान सर के नाम से पुकारते हैं या कुछ और नाम है आपका?
हाँ हाँ जी भैया।
अच्छा, भैया के नाम से पुकारते हैं।
हाँ, सर हम आपको बताते हैं, हम इस चीज को खुद चाहते हैं कि हम बता देना, और हम बता देंगे, बहुत जल्दी बता देंगे।
अच्छा अच्छा ठीक है, इतना कंफ्यूजन क्यों, इतना कंफ्यूजन क्यों?
लेकिन खराब लगता है ना कि किसी
चलिए घर वाले नहीं बता रहे, जो आपके दोस्त होंगे वो तो कुछ बोलते होंगे आपको।
हम हम्म मेरा नाम सबको पता चला है, जो बात है बस हमको उसको बस एक्सेप्ट कर लेना है।
अरे भाई आप खान साहब, आप नेशनल टेलीविजन पर हैं, इतने बड़े शो में आपको मौका दिया जा रहा है, क्योंकि इतना सोशल मीडिया पर इतना सीन क्रिएट हो रहा है, मैं तो आपको मौका दे रहा हूं कि आप पूरी दुनिया को बताइए, पूरी दुनिया इस वक्त आपको देख रही है, पूरा देश आपको देख रहा है।
आप नहीं समझ रहे हैं। हाँ जी, हम यही कह रहे हैं ना, पूरे देश को हम यही कहना चाहते हैं, जो लोग खान सर के नाम पे कल फक्र कर रहे थे, जब उन्हें अचानक पता चला कि हमने मजाक में बोला, बच्चों को हंसी मजाक में, यार छोड़ना तुम, हमको तो लोग अमित सिंह भी बुलाते हैं, तो उन लोग को हम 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 उनके लिए कलंक हो गए।
हम्म हम्म
सेकुलरिज्म का पूरा मतलब बेहतरीन एग्जाम्पल दे दिया इन लोगों ने। कल तक जो हम इनके लिए मिसाल बनते थे, आज इनके लिए कलंक बन गए। आखिर ऐसा क्यों?
हम्म
तो हम इनकी सफाई देंगे।
हम्म
आप बताइए, हम इनको सफाई दें?
हम्म
मतलब हमको आप मतलब इस तरह से तो पता चला।
अच्छा, मुझे खान सर, मुझे एक चीज बताइए, आपको नाम बताने में तकलीफ क्या है? आपको तो अपना नाम है जो आपके माता पिता ने रखा है, आपके नाम स्कूल में भी है, आपने ग्रेजुएशन भी किया है, आपने मास्टर भी किया है।
हाँ, हमें कोई तकलीफ नहीं है, सारे लोग जानते हैं, जो प्रोफेशनली जानते हैं वो हमारे नाम को जानते हैं। लेकिन बात यहाँ ये हो गई ना कि आप किसी को मतलब बदनाम कर दीजिएगा, कहिएगा तुम कैसे नहीं बताता है, देखते हैं कैसे नहीं बताएगा, तो ये गलत बात है।
ठीक है, ठीक है खान साहब, खान सर आप मत बताइए, मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, आप वीडियो देखिए जरा कि आप एक वीडियो है, उस वीडियो में आपने तिलक लगाया हुआ है, कपड़े पहने हुए हैं, जरा भगवा कपड़े पहनने के पहले उस वीडियो को देखिए, फिर उसके बाद मैं आपसे बातचीत करता हूं।
हाँ हम्म हाँ, वो हमारा ही, हमने उसको देखा है।
हाँ, तो उसका क्या ताल्लुक है?
जी सर, ये कपड़े पहनने से क्या हो सकते हैं, हम आपको बताते हैं सर।
चलिए पहले वीडियो दिखा देता हूं, मैं पहले वीडियो दिखा देता हूं, आप देखिए जरा वीडियो, आप भी देखिए और उसके बाद हम बातचीत करेंगे।
ठीक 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 सर जी
वीडियो दिखाइए प्लीज फुल स्क्रीन पर। देखिए आपको वीडियो दिख रहा है, आप शायद वीडियो देख रहे होंगे, ये वीडियो आप देखिए, ये आप ही का वीडियो है। ये दरअसल ये कंफ्यूज करता है और ये बात बार बार हो रही है कि फैसल खान का वीडियो है या अमित सिंह का वीडियो है।
जी, हम आपको दिखा दें एक चीज, सुनिए, ये मेरे पीछे देखिए आप, हम आपको दिखा, ये यहाँ देखिए, ये आप कैमरामैन से बोलिए जरा फुल स्क्रीन करें, यहाँ दिख रहा है ये फैसल खान,
दिखाइए दिखाइए दिखाइए। हाँ, बोला फुल स्क्रीन पर ही हैं आप, आप फुल स्क्रीन पर ही हैं।
हाँ ये देखिए, ये फैसल, ये यहाँ दिख रहा है, ये इसको, इसको लोग जो भी बोलिए, आप इनको फैजल खान कहिए, अमित सिंह कहिए, आप इन्हें खान सर कहिए, दिख रहा है ये क्या पहने हम का, और यहाँ देखिए ये क्या है, क्योंकि ये हमारे हिंदुस्तान की संस्कृति है।
मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे दिख रहा है। तो ये दो कंफ्यूजन क्यों? नहीं, वो तो अच्छी बात है भाई, हिंदुस्तान की संस्कृति है, तभी मैं सरफराज सैफी राष्ट्रवाद कर रहा हूं।
आप हमसे सुनिए, आप हमसे कुरान की शुरुआत पूछ लीजिए। देखिए आप हमसे, आप फराज सैफी जी, आप हमसे कुरान पूछिए, कुरान कहां से शुरुआत होता है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आप वहां से पूछिए, हमसे पूछिए, लेकिन आप साथ साथ हमसे ये भी पूछ सकते हैं कि मृत्युंजय आप बता दीजिए, हम दोनों बता देंगे।
हम्म नहीं नहीं, देखिए देखिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। ये हिंदुस्तान है, ये हिंदुस्तान की संस्कृति है कि हमारा या आपका या जिसका मजहब हो वो हर मजहब की इज्जत करने की इजाजत देता है।
हम्म हम्म
जब हमारे ऑफिस में पूजा पाठ होती है मैं भी बैठता हूं, उसमें कोई मुसलमान, उसमें कोई ऐतराज नहीं है।
हाँ।
ये सब हमारे देश की परंपरा है, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सब मिलजुल कर रहते हैं।
हम्म
ये भारत की संस्कृति है।
हम्म
सबसे बड़ी बात यह कि कंफ्यूजन जो हो रहा है वो कंफ्यूजन क्यों है?
हम्म हमने,
अच्छा एक चीज मुझे एक हाँ
हमारे दस मिलियन होंगे, हम बता देंगे।
<laughs> ये तो फिर आप देश की जनता को बेवकूफ बना रहे हैं, इसका मतलब ये कहें हम,
नहीं सर, हम हम बेवकूफ नहीं, हमारा भी कुछ टारगेट है ना।
मतलब आपको आपको सिर्फ मतलब सिर्फ यह है कि आपको फॉलोअर्स बन जाएं, आपको सिर्फ फॉलोअर्स मिल जाएं, 130 करोड़ देश की जनता से कोई मतलब नहीं है आपको।
हमने कब कहा कि हम नहीं बताएंगे सर? आप आप देखिए सर, आप भी, हम आपको हम बता रहे हैं कि हर इंसान को इस दुनिया में अभिव्यक्ति की आजादी है, तो उसी आजादी, हम भी उसी संविधान को मानने वाले हैं, हमारे में भी है।
हम्म
आप बात नहीं समझ रहे हैं, अगर हम यहाँ बता देते हैं तो हम उनके आगे एक तरह का ये होगा कि झुक गए।
हम्म हाँ अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है।
आप बात समझिए, हम आप ही के चैनल पे आके बता देंगे।
देखिए ये जो तस्वीरें मुझे बहुत कंफ्यूज कर रही हैं, क्योंकि मैं जो तस्वीरें हैं, चूंकि आप इधर फैसल खान भी मुझे दिख रहे हैं, इधर आप अब मुझे अमित सिंह भी दिख रहे हैं, और बहुत अच्छी बात है, ये भारत की संस्कृति है।
हाँ। हाँ।
मुझे एक बात बताइए कि अगर मैं आपसे कहूं कि हनुमान चालीसा मुझे पढ़ के सुनाइए, क्या सुना सकते हैं आप मुझे?
हम्म देखिए जबरदस्त हमको कोई ऐतराज नहीं।
नहीं नहीं, जबरदस्ती नहीं, मैं तो आपसे बातचीत कर रहा हूं।
हाँ देखिए, जैसे हम लोग सुनिए बताते हैं, हमारे कुछ दोस्त हैं वो कहते हैं कि तुम जाना ना तो मृत्युंजय यज्ञ करके बताना।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं।
आप हमसे मृत्युंजय भी पूछ लीजिए, तो हमसे अलहम भी पूछ लीजिए, कुल अल्लाह भी पूछ लीजिए।
अभी आप मुझसे थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि मैं, आप मुझसे थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आप पढ़ के सुनाने वाले थे, सुनाइए जरा पढ़ के आप मुझे।
हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन, आमीन। अब आप कहिएगा कि अलिफ लाम मीम सुनाओ, तीसों पारा सुनाओ, सूरह सुनाओ।
ठीक है, अब मुझे नहीं नहीं नहीं, नहीं अब मैं अलिफ लाम नहीं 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 अब मुझे अब, अब मुझे अमित जी, अमित भाई, अमित भाई, फैसल भाई, हाँ
अब हम आपको यज्ञ सुने, हिंदू धर्म का भी सुनना चाहते हैं, सुन लीजिए। ओम त्र्यंबकम यजामही सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव और ओम त्र्यंबकम यजामहि सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनाम मृत्योर्मोक्ष मातृताम। तो क्या हम हम देश से निकाल दें?
नहीं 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 नहीं, बहुत अच्छी बात है। देखिए ये हमारे भारत की संस्कृति है और ये आप जिस भी धर्म से ताल्लुक रखते हैं वो हर धर्म एक दूसरे की इज्जत की बात करता है, इसमें अच्छी बात नहीं नहीं, मुझे देखिए खान साहब, खान साहब मुझे देखिए सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ राष्ट्रवाद के जरिए राष्ट्रहित में आपसे पूछ रहा हूं, क्योंकि लोग ये जानना चाहते हैं कि आप फैसल खान हैं या अमित सिंह हैं।
हम इस्लाम धर्म से ताल्लुक रखते हैं, हमको सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है। जो लोग हमसे सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, कुछ दिन पहले यही बोलते थे कि हम कागज नहीं दिखाएंगे। सर तो आप आगे तो बढ़िए, आप आगे भी सवाल हैं, शायद आपके आगे बढ़ने से सवाल, जी आप सवाल में आगे तो बढ़िए, आप सब चीज मिल जाएगा आप
मैं तभी तो बढ़ूंगा। अरे दोस्त, जब आप मुझे जवाब देंगे मैं तभी आगे बढ़ूंगा,
जी। और आप आप आगे बढ़ते जाइए, हम देते जाएंगे। और भी आपका सवाल है तो इसको छोड़िए, इसको आपको इसको इसको लास्ट के लिए तो रहने दीजिए ना, आप एकदम हिट पे बैठे हुए हैं
पहले इसका तो जवाब दे दीजिए तभी तो आप आगे बढ़ेंगे। क्योंकि नहीं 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 नहीं, देखिए देखिए आप आप ये चीज समझिए कि आप देश के एक बहुत बड़े शो के साथ रात नौ बजे में जुड़े हुए हैं और हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि जो आपके फॉलोअर्स हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के जरिए हो या दूसरे तरीके के जरिए हो, क्योंकि देश और दुनिया इस वक्त आपको देख रही है, आप जी हिंदुस्तान पर हैं, आप नेशनल टेलीविजन पर हैं, प्राइम टाइम शो में हैं।
जी।
मैं सिर्फ आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आपको टाइम दिया है, वरना इस शो के अंदर हम किसी भी नेता को या किसी अभिनेता को हम जगह नहीं देते हैं।
जी बिल्कुल, आपकी बात हम सर आंखों पे रखते हैं। लोग हमें जो कहते हैं, देखिए हमारे दो नाम फेमस हैं जो आप बता रहे हैं ना कि एक अमित सिंह एक फैजल खान।
हम्म, हाँ
तो देखिए अमित सिंह तो एकदम गलत है, समझदार के लिए इशारा काफी होता है।
ठीक है,
आप नेशनल चैनल पे बैठे हैं, अब इतना तो समझिए।
तो इसका मतलब आप फैसल खान हैं। ठीक है ठीक है फैसल भाई, अस्सलाम वालेकुम।
अब आप चलिए आगे बढ़िए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अभी रोजे का वक्त गुजरा है तो जाहिर बात है कि आपने रोजे भी रखे होंगे।
जरूर हम आपको बताते हैं, मेरे क्लास में जो बच्चे पढ़ते थे वो खजूर ला के हमें देते थे रोजा खोलने के लिए।
चलिए माशाल्लाह। हम्म हम्म, बहुत अच्छी बात है,
क्लास में जब पढ़ाते थे तो कहते थे सर आप आप रोजा खोल लीजिए।
बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। और हमारे ऑफिस में भी, मैं चूंकि मैं, आप जानते हैं कि मैं मुस्लिम हूं, हाजी नमाजी आदमी हूं, मैं भी यहां खजूर लाता हूं, मेरे तमाम सहयोगी खाते हैं, तो ये हमारे भारत की संस्कृति है। इतनी कंफ्यूजन क्यों है सोशल मीडिया पर? आप तो इतने यूट्यूबर हैं,
सर जो जिन्होंने कंफ्यूजन किया उसको बोलिए ना, आप हमसे क्यों पूछ रहे हैं? हम तो सिंपल बोलते हैं हम खान सर हैं।
अरे आप तो यूट्यूबर हैं, आप तो सिर्फ एक लिख देते कि साहब मेरा नाम ये है और मैं ये हूं, इतनी देर क्यों लगी आपको बताने में?
सर हम आपको कैसे बताएं, मेरा दोस्त कोरोना पॉजिटिव है, वो वेंटिलेटर पे है, हम उसको मरता छोड़ दे कि यहाँ आके अपना नाम बताए कि मेरा नाम ये है, मरते छोड़ दे उसको, वेंटिलेटर पे उसकी सांसें नहीं मिल पा रही है, उसका ऑक्सीजन लेवल साठ गया है, हम मरने दें उसको?
हम्म हम्म, ठीक है, बिल्कुल फैसल भाई, फैसल भाई मैं उम्मीद करता हूं कि आपके दोस्त ठीक हैं, उनको ठीक है। आप मुझे
क्या ठीक होंगे आप बताइए? हम कोरोना लोग मर रहे हैं, किसी को ये नहीं समझ में आ रहा है कि उसको कोई प्रॉब्लम भी होगा,
ठीक है, ठीक है फैसल भाई, मेरा पहला अब हम बातचीत शुरू करते हैं। मेरा पहला सवाल यह है कि लगातार आप देश की बात करते हैं, बच्चों को अच्छी शिक्षा देते हैं, लेकिन कुछ मुट्ठी भर लोग आपकी खिलाफत क्यों करते हैं?
उनको देश से मतलब नहीं है।
हम्म,
हमने जो ये खिलाफत करते हैं, आप उनके मुद्दों को बताइए कि उनको किस बात का तकलीफ है।
हम्म
हम सबको खुश नहीं ना रख सकते हैं।
हम्म
हमारे लिए जो देश होगा हम वही करेंगे। अब कोई हमारे मुंह से कोई खास चीज सुनना चाहता है, अब जैसे इजराइल फिलिस्तीन है, अब कोई सोचेगा कि खान सर फिलिस्तीन के लिए बोलेंगे, कोई सोचेगा खान सर इजराइल के लिए बोलेंगे, अब हम तो देश के लिए बोलेंगे।
हम्म हम्म हम्म
जो देश का स्टैंड था हमने पूरा क्लियर किया।
हम्म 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 हम्म
मेन मुद्दा तो ये है कि खान सर ने फिलिस्तीन का साथ क्यों नहीं दिया, वरना विवाद आज का थोड़ी है। हम तो पिछले चार साल से खान सर ही का लाते हैं, आज नहीं ये विवाद आ गया।
ठीक है, बिल्कुल। अभी मैं आपका YouTube पे जब आपसे बातचीत कर रहा था उससे पहले मैं रिसर्च कर रहा था, आपका एक बयान देख रहा था, अट्ठारह उन्नीस बच्चों वाला भी आपने बयान दिया था, टायर पंचर को लेकर भी बयान दिया था।
हाँ
ऐसे बयान क्यों देते हैं आप?
हाँ सर, हमने किसको बयान दिया? हम हमने कहा पाकिस्तान की एक पार्टी है तहरीके लब्बैक, उसने अपने बच्चों को लाया और अपनी ही सरकार के खिलाफ कहने लगा फ्रांस को हटाओ।
हम्म हम्म
खुद पाकिस्तान में उस पार्टी के खिलाफ एफआईआर हो गया, उसके बाईस बीस बाईस लोग जेल हो गए।
हम्म
जिसको पाकिस्तान ने जेल भेजा है उसके लिए हमको उठा लिया।
हम्म
हमने कहा कि वो पाकिस्तान के तहरीके लब्बैक पार्टी के जो लोग हैं वो लोग अपने बच्चे को क्यों लाए हैं भाई फ्रांस के, इनको क्या पता कि राजदूत का मतलब क्या होता है।
हम्म
उनको हमने बोला कि जाके पढ़ाई करो, हमने ये नहीं बोला कि फोर्टी सेवन उठा के और फिर वापस आ जाओ ताज होटल में बम फड़का दूं।
हम्म
हमने तो बस बोला पढ़ाई करो, और उन लोगों को बोला कि भाई तुम लोग अठारह उन्नीस बच्चे कर लेते हो, आपको नहीं पता कि इमरान खान की तीन तीन पत्नियां हैं,
हम्म लेकिन खान साहब आप,
तो क्या वो पत्नियों को आपने किस लिए आरती उतारने के लिए रखे हैं?
लेकिन खान सर जो आपने बयान दिया, लेकिन सोशल मीडिया पे तो उसको बहुत अलग तरीके से मतलब निकाल लिए गए।
जी सर, अलग तरीके से निकाल लेगा तो इसका मतलब हम नहीं ना है अलग तरीके, आधा झूठ पूरे सच से ज्यादा खतरनाक होता है।
लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि देखिए, एक बहुत बड़ा सीधी सी बात है, चूंकि आप इस्लाम मजहब को मानने वाले हैं, चाहे पाकिस्तान का मुसलमान हो, इजराइल का मुसलमान हो या हिंदुस्तान का मुसलमान हो या कहीं का भी मुसलमान हो, लेकिन आप तो सवाल सब पे उठा रहे हैं ना, चूंकि 18-19 बच्चों की बात कह के, टायर पंचर की बात करके, ये क्या संदेश देना चाह रहे हैं?
जी हम्म हम्म नहीं, आपने ये सुना कि हमने मुसलमानों को कहा, हमने तहरीके लब्बैक पार्टी के बारे में कहा।
हम्म
इसका मतलब अगर हम भारत की किसी पार्टी को कह देते हैं तो मतलब पूरे एक समाज को कह देते हैं।
हम्म हम्म
अगर हम ये कह देते हैं बीजेपी को कुछ कह देते हैं तो इसका मतलब आप कहेंगे कि हम हिंदुओं को कह दिए, इसका मतलब ये है।
हम्म तो इसका मतलब मैं ये समझूं, इसका मतलब खान सर मैं ये समझूं कि कुछ कट्टरपंथी आपके खिलाफ हो गए हैं?
हाँ सर, ये लोग खिलाफ बहुत पहले से थे।
हम्म
बात यहाँ ये नहीं है कि हमारा काम ये है, हम हम देश देखेंगे कि लोगों को खुश करने के, हम इस्लाम की इज्जत करते हैं, लेकिन इस्लाम के नाते अगर कोई ये कहे कि हम हर एक मुसलमान की इज्जत करें तो नहीं होगा।
बिल्कुल।
हम अब्दुल कलाम की इज्जत करते हैं, लेकिन ये अगर कोई कहे कि अजमल कसाब का भी करो तो कैसे करेंगे हम?
हम्म बहुत बढ़िया, मैं आपकी इस सोच को सलाम करता हूं और ये सोच हर हिंदुस्तानी की होनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात,
आप हमसे कहिए कि खान सर ने क्या इस्लाम की तौहीन की?
हम्म
हम आज भी कुरान, रोजा, अल्लाह, रसूल हर चीज पर अकीदा रखते हैं, उनकी पूरी इज्जत करते हैं, लेकिन हम ये नहीं कि इस्लाम और मुसलमान में बहुत का अंतर होता है।
हम्म हम्म लेकिन लेकिन आ, खान साहब एक चीज सबसे बड़ी बात यह है कि कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं, बैंक डॉक्यूमेंट्स को लेकर आपके सवाल उठ रहे हैं कि साहब उसमें आपका नाम अमित सिंह है, उसमें क्या सच्चाई है?
गलत बात है ये, सुनिए बता रहे हैं।
हाँ
हमने लड़कों, जैसे अभी आप कैसे नाम के लिए इंसिस्ट कर रहे थे, हमने आपको खुल के बोला कि मेरा नाम यही है, नहीं ना?
हम्म हम्म
उसी तरह हम बच्चे भी हमसे इंसिस्ट करते हैं कि सर आपका नाम क्या है, हम बोल देते हैं मेरा नाम जालिम खान है। फिर कभी कोई जिद करता है किसी बैच में कह देता है मेरा नाम जहीरुद्दीन है, किसी किसी में हम बोल देते हैं कि मेरा नाम अमित सिंह है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लड़के जिद करने लगे तो हमने ये कहा कि लोग हमें अमित सिंह कह के बुलाते हैं। अब कोई इतना कम पढ़ा लिखा है कि उसको ये भी नहीं समझ में आ रहा है कि बुलाने में और कहने में अंतर है।
हम्म। अच्छा,
बचपन में मेरी मम्मी हमको विष्णु कह के बुलाती थी, तो अब क्या हमको अब कोई कहने लगे विष्णु हो गए हम?
मैं एक चीज देख रहा था कि शाम आप हमारे साथ जुड़ने वाले थे, बातचीत करने वाले थे, कहीं ना कहीं आपके दिमाग में डर है। अगर डर है तो किन लोगों से आपको डर है?
नहीं, हमें डर, मेरा क्लास रहता है उस समय हम दूसरे न्यूज चैनल पे थे, न्यूज 18 पे, तो हम कैसे एक साथ एक इंसान दो दो चैनल पे तो नहीं आ सकता।
हम्म।
अभी कोई कह देगा कि आप हमारे पे आइए, हम नहीं जा सकते।
नहीं नहीं ठीक है, उससे उससे मुझे कोई वो नहीं है। मेरा सवाल यही है क्योंकि तमाम तरह के सवाल अभी भी सोशल मीडिया पर आप बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रहे हैं और इसीलिए मैंने कोशिश की कि मैं राष्ट्रवाद में राष्ट्र से जुड़ा चूंकि ये मुद्दा है और इतना ज्यादा ट्रेंड हो रहा है, बहुत सारे लोग आपको ट्रोल कर रहे हैं, तमाम तरह की बातें हो रही हैं।
हाँ। हाँ, इन सर ये बहुत सारे लोग नहीं है, ये चंद मुट्ठी भर लोग है, ये धुआं है, आसमान नहीं है।
कौन लोग हैं वो? वो कौन लोग हैं जो आपको ट्रोल कर रहे हैं?
जिनको लॉकडाउन में खाली बैठे हैं, कोई काम धाम नहीं है, कर दो। क्या उनसे कहिए ना जरा आके थोड़ा सा अपने चैनल पे फिजिक्स पढ़ा दे, बच्चों के लिए केमिस्ट्री पढ़ा दे, या फिर कोई टीचर ला।
हम्म।
आपको विश्वास नहीं होगा कि हम हम पटना में जो मदरसा है या फिर जो गुरुकुल जो होते हैं वहां पे बच्चे पढ़ते हैं, हम उनसे कहते हैं बेटा तुम संस्कृत भी पढ़ो, आचार्य भी बनो, साथ साथ तुम चलो हम तुम्हें कंपटीशन भी पढ़ाते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री हिस्ट्री सब समझो।
हम्म। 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 हम्म।
हम नहीं कर रहे, साथ में मदरसे के बच्चों को भी कहते हैं तुम भी आओ।
हम्म।
जो होटल में लड़के काम करते हैं ना उनको कहते हैं तुम नाइट शिफ्ट में, इवनिंग शिफ्ट में होटल में हो, सुबह में आके पढ़ लो, और फ्री में पढ़ाते हैं इनको। हमको क्या, इनको हम हथियार सिखा रहे हैं?
और बहुत अच्छी बात है कि देखिए ऐसे कई नजीर भी हैं जो आईएएस आईपीएस भी बने हैं। हम देख भी रहे थे कि महाराष्ट्र का एक लड़का था जो आईपीएस बन गए हैं। लेकिन मेरा सवाल आपसे यह है खान सर कि आप पाकिस्तान के नेताओं को, वहां की आवाम को हिदायत दे रहे थे, हिंदुस्तान की आवाम को भी तो हिदायत दे दीजिए।
जी जी, हिंदुस्तान के आवाम को हम यही हिदायत देते हैं कि भाई आप खुद समझिए, इस्लाम के हिसाब से चलिए, ज्यादा मुसलमान के हिसाब से चलेंगे तो किसको खुश रखेंगे? ये आपको हम क्या बताएं, आप बताइए। एक एक धड़ा कहता है आप मजे मतलब कुछ नहीं, एक धड़ा कुछ कहता है, एक धड़ा कहता है। जब अगर ये लोग खान सर को दबाएंगे तो फिर अपने में उलझेंगे। क्या ये लोग को आप समझा सकते हैं? मिडिल ईस्ट की सारी लड़ाई सिया सुन्नी की आप सुलझा सकते हैं? सुलझा
तो टीचर है, हैं, दिक्कत क्या आती है?
कुछ नहीं। इन लोगों ने उम्मीद लगा के रखी थी कि हम फिलिस्तीन पर इनका साथ देंगे, साथ दिया और साथ तीन के साथ है। हमारे राजदूत का उसमें।
वीडियो हम चाह के भी इजराइल का साथ नहीं दे सकते, फिलिस्तीन का, कि हमने फिलिस्तीन का चाहिए कि इजराइल पे अजाब नाजिल हो गया, ये कहना चाहिए कि इजराइल डरपोक है, ये कहना चाहिए कि इजराइल खत्म हो जाएगा, ये कहना चाहिए कि उसके यहाँ पे मिसाइलें खत्म हो गई इसलिए सीज फायर हो गया, ये कहना चाहिए कि नेतन्याहू हिजड़ा है, कमजोर है।
ऐसे ऐसे शब्दों का भी नेशनल चैनल पे हम बात नहीं कर सकते चूंकि कई लोग हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह, आप तो बहुत अच्छे स्पोकन पर्सन भी हैं, क्या किसी पॉलिटिकल वॉलिटिकल पार्टी की तरफ जाने का इरादा है क्या
सर? हमको क्या, एक मुसलमान को हम शांत नहीं कर पाए, आप कहाँ की
आपको?
को हम कोई कह दे कि हमने कोई से
मेरे जहन आ रहा था तो सवाल मेरे जहन में आया, मैच तो आप देखे होंगे।
बहुत कम थे हम।
अगर जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का,
क्या बात करते हैं आप? हम, हम दिन वो क्या कह दे हो, हो जाए अंधी, जो भारत
तो आप तो गाना
बता रहे हैं अपनी दिल की बात, हमको यही कहना, जिस दिन हमारे दिन में खा किसी का वसल्लम का वो कोट याद है कि तुम मुसलमानों जिस मुल्क में रहना उस मुल्क से पूरी तरह से वफादार रहना।
सर सर बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात। और मैं आपकी सोच को खान सर, मैं आपकी सोच को सलाम करता हूं।
भूल गए ये लोग।
दुनिया के मुसलमानों के अंदर होना चाहिए और यही मुसलमान का ईमान है और ये अच्छी सोच है आपकी, क्योंकि आप जैसे लोग, हम जैसे लोग यहां से निकल के, समाज से निकल कर एपीजे कलाम साहब बनते हैं, खान साहब बन जाते हैं, सरफराज सैफी बन जाते हैं। ये सोच हमारे देश में लोगों की, बाकी लोगों की कब बदलेगी?
सर बदलने की तो हम कोशिश किए, हमारे पीछे पड़ गया सब।
कैसे?
<laughs> तो हम आप
तकलीफ खान मेरी भी है क्योंकि मैं तो राष्ट्रवाद करता हूं। सोच
बता नहीं ले सकते। सात करोड़
आप लीजिए लीजिए, हम आप आंसर सुनिए, आपके साथ आप खुलकर बोलिए ना।
सर, तो करोड़ रुपए ऑफर कर रहे गए थे।
करोड़ कमा पाएंगे। आज भी सर मेरा है जिसमें से 18 परसेंट जीएसटी, 30 परसेंट इनकम टैक्स गेटवे काट के सर, सर हम यही तो बता सकते हैं ना कि कुछ प्रॉब्लम्स हैं, आप समझिए।
कौन दे रहा था? सात करोड़ रुपए कौन दे रहा था आपको?
हम हम अभी आपसे पूछेंगे कि आपकी सैलरी कितनी है, आप नहीं बता सकते हैं
अरे कोई बात नहीं, बताइए, आप खुल के बताइए। जी हिंदुस्तान आपके साथ खड़ा है, आप जी मीडिया पर हैं।
सर। आप, हम आपसे पूछेंगे आपकी सैलरी कितनी है, आप तब नहीं बता सकते। कुछ समझिए सर, आप, आप इतने सीनियर हैं, हम हर बात नहीं
नहीं चलो मैं बता दूंगा मेरी सैलरी कितनी है, मेरी पोस्ट कितनी है, बट आप मुझे यह बता दीजिए कि 107 करोड़ कौन आपको दे रहा था?
सर, जिस जो एजुकेशन से जुड़े हैं उन्हें सबको पता है।
हाँ
आप सर प्लीज किसी चीज पे इतना रिजिड मत होइए कि इंसान मतलब वहां नहीं बन पाए आप।
अच्छा
लेकिन आज भी सर हम दो सौ रुपए में पढ़ाते हैं।
चलिए ठीक है,
क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हर देश का तबका, हमारे देश में कोई अब्दुल कलाम बने ना बने, लेकिन कोई अजमल कसाब ना बने।
बहुत अच्छी बात है और होना भी नहीं चाहिए। दहशतगर्दी का कोई मजहब ही नहीं होता है। आपकी सोच को मैं सलाम करता हूं, मैं आपके साथ खड़ा हूं, इसीलिए मैं आप हूं कि आए पढ़े चूंकि आप तो जहाज उड़ाते हुए
मेरे तकलीफ नहीं है सर, उन्हें तकलीफ है जिसने हमें
पढ़ा रहे थे, जहाज उड़ाते थे। तो एक बात बता दीजिए, जो जहाज आपका हुआ था उसमें समझाइए,
जहाज उड़ाते हुए को समझा देते पूरी तरह से। हम उस हमारे
पास वक्त भी थोड़ा कम है।
हाँ, तो हम अभी जैसे हम जहाज तो है नहीं यहाँ पे, हम वहां पे बच्चों को हम यही कह रहे थे, जिस वीडियो से विवाद है वो पूरा वीडियो देख लीजिए, आप समझ जाएंगे।
हम्म
हम बता रहे थे, नेपाल पढ़ा रहे थे, ज्योग्राफी का टॉपिक आए थे कि वहां एयरपोर्ट काफी खतरनाक एयरपोर्ट, लेकिन त्रिभुवन एयरपोर्ट अच्छा है।
हम्म
इसी पे हमने बताया कि उन्नीस सौ निन्यानवे की आखिरी दिन में लोग थे तो आईसी एट वन फोर विमान हाईजेक हो गया था। आप बताइए हाईजेक किसको छुड़ाने के लिए किया गया था?
हम्म
आप कहेंगे शंकराचार्य थे हाईजेक करने वाले, कौन थे? विमान हाईजेक किसने किया था?
हम्म हम्म
पाकिस्तान के आतंकवादियों के लिए हम नहीं ना, उनका नाम क्या रखे हम?
हम्म
हमने यही तो बताया कि ये विमान हमारा हाईजेक हुआ था। बाद में इस विमान को अमृतसर एयरपोर्ट पे हमारे बेहतरीन पायलट ने ये बहाना करके उतार लिया कि
हम्म
उस पट्टी पे बंदूक उतार के उसको लाहौर ले गया, लाहौर से दुबई ले गए, दुबई से कंधार ले गए, और वहां हमारे मासूम हिंदुस्तानियों ने क्या गलत बताया है ये बताइए? क्या वो विमान हाईजेक नहीं हुआ था? क्या खान सर उसको हाईजेक किए थे?
नहीं, ये सोच आपकी अच्छी है, लेकिन बाकी लोगों की ऐसी सोच क्यों नहीं है खान सर?
सर बाकी लोग को पता ही नहीं है, उन लोग को पता ही भी नहीं है कि रितन कतियाल कौन था जिसने शादी का हनीमून बनाने गया था।
हम्म
पूरी दुनिया इक्कीसवीं सदी में, साल के इक्कीसवीं सदी के पहले ही दिन फर्स्ट जनवरी को उम्मीद करी थी इस साल हम अच्छा करेंगे, ये लोग विमान हाईजेक कर रहे थे।
हम्म हम्म ठीक है, लेकिन आपने जिस जिस कंधार का जिक्र आप कर रहे थे, चूंकि मैं लंबे समय से क्राइम रिपोर्टर रहा हूं, इस देश में क्राइम किया मैंने कवर किया है, मुझे बताइए कि जो जिहाद ये लोग करते हैं।
जी जी
जो है उसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
हम्म। सर हम इन लोग को क्या बताइए, हो जाए ना कि जाके कहीं बम फोड़ दीजिए। जब इंसान हम वहां पे बच्चों को हम यही कह रहे थे, जिस वीडियो से विवाद है वो पूरा वीडियो देख लीजिए, आप समझ जाएंगे। हम बता रहे थे, नेपाल पढ़ा रहे थे, ज्योग्राफी का टॉपिक आता है हिमालय, तो हम पढ़ा रहे थे कि वहां एयरपोर्ट काफी खतरनाक है, जैसे लुकला एयरपोर्ट, लेकिन त्रिभुवन एयरपोर्ट अच्छा है। इसी पे हमने बताया कि उन्नीस सौ निन्यानवे की आखिरी दिन में लोग जब घूमने गए थे तो आईसी एट वन फोर विमान हाईजेक हो गया था। आप बताइए हाईजेक किसको छुड़ाने के लिए किया गया था? आप कहेंगे शंकराचार्य थे हाईजेक करने वाले, कौन थे? विमान हाईजेक किसने किया था?